नमस्कार, मैं हूँ वर्षा आपके साथ और आप देख रहे हैं S R V bulletin news channel. तो आइए देखते हैं आज के मुख्य समाचार।
मध्य प्रदेश में सियासी संग्राम लाने का BJP का एम टू प्लान लगभग रहा कामयाब। एम टू प्लान को राजघराने से मिला समर्थन। किसने रचा सियासी घटनाक्रम? इन सब घटनाक्रमों का विस्तृत विश्लेषण सिर्फ एसआरबी पर। मध्य प्रदेश में सियासी संग्राम के पाँच नायक तो वहीं जनता के सामने अब आएँगे तीन और बड़े महानायकों के नाम, जिन्होंने बदल दी मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सत्ता, लिख दिया नया इतिहास। कांग्रेस पंद्रह साल बाद वनवास से लौटी थी, लेकिन कुछ महीने सरकार में रहने के बाद दोबारा वनवास जाने को क्यों कर दिया मजबूर? क्यों हो गए इतने बड़े फेरबदल? क्या है इनके पीछे का कारण? किसने रचा सियासी चक्रव्यूह जिसमें फंसकर कमलनाथ सरकार चली गई फिर वनवास पर? खबर सूत्रों के हवाले से सबसे पहले रची गई मध्य प्रदेश में सियासत की गाथा। मध्य प्रदेश के प्रभारी BJP उपाध्यक्ष विनय सहस्त्रबुद्धे कांग्रेस के बागी विधायकों से मिले थे। उसके बाद वह भोपाल में पहुँचे तो वहीं मध्य प्रदेश में चल रही सियासी उठापटक के चलते कांग्रेस पर विधायकों को एकजुट रखने की चुनौती सामने थी, जिसको लेकर कांग्रेस के बड़े दिग्गज नेता, मंत्री सहित अन्य विधायक सभी एक दूसरे को मनाने में जुटे हुए थे, क्योंकि भाजपा के पास विधायकों की एकजुटता थी। लेकिन फिर शुरू हो गया कमलनाथ और सोनिया गांधी द्वारा ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात ना मानने का कारवां, और फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात ना मानने पर वह अच्छे खासे नाराज चल रहे थे। उन्होंने कई बार सोनिया गांधी सहित मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ से चर्चा करने का प्रस्ताव रखा, लेकिन उन्हें समय नहीं दिया गया। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा सियासी भूचाल लाने का यह मुख्य कारण रहा। ज्योतिरादित्य सिंधिया की घोषणाएँ हैं जो उन्होंने जनता के सामने रखी थी। अगर बात मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार की करें तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनाने के पीछे अगर अहम योगदान है तो वह ज्योतिरादित्य सिंधिया का है। जनता की माने तो मध्य प्रदेश में जनता ने विधायकों के चेहरे नहीं बल्कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का चेहरा देखकर विधायकों को वोट किया था, क्योंकि जनता को कहीं ना कहीं लग रहा था कि अगला मुख्यमंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ही बनेंगे। इस वक्त अगर मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार में तख्तापलट होता है तो शिवराज ही बनेंगे मुख्यमंत्री के बतौर दावेदार। प्रधानमंत्री और गृह मंत्री अमित शाह का कोई करीबी मंत्री उप मुख्यमंत्री बन सकता है। मध्य प्रदेश में सियासी गठजोड़ पर शिवराज नरोत्तम मिश्रा ने अपना अहम योगदान दिया, क्योंकि इनका सीधा संपर्क प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से चल रहा था। इसके उपरांत विनय सहस्त्रबुद्धे भोपाल पहुँचे, जहाँ पर मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, दतिया विधायक डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने विधायक दल की बैठक बुलाई और यहीं से रची गई मध्य प्रदेश में सियासत की नई गाथा। खबर सूत्रों के हवाले से बड़ौदा राज परिवार ने की मोदी और सिंधिया के बीच मध्यस्थता स्थापित, इसी के चलते श्रीमंत ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिया इस्तीफा। लेकिन इसी बीच कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक रामनिवास रावत का बयान आया कि सोनिया गांधी और ज्योतिरादित्य सिंधिया की मुलाकात हो चुकी है। कांग्रेस खेमे में राहत की खबर मिली, लेकिन सिंधिया की नाराजगी दूर नहीं हुई। इसी के बीच ज्योतिरादित्य सिंधिया नई दिल्ली में अमित शाह और नरेंद्र मोदी से मिलने पहुँचे, जिसके उपरांत भोपाल में शिवराज सिंह चौहान पूजा पाठ करके बीजेपी विधायक दल का नेता बनने की तैयारी करने लगे। तो वहीं पिता माधवराव सिंधिया की जयंती पर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बड़ा ऐलान किया और मध्यप्रदेश की राजनीति में भूचाल ला दिया और कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। वहीं उनके साथ चार मंत्रियों और चौदह सहित अठारह विधायकों ने इस्तीफा दिया। यह संख्या अब अठारह हो चुकी है। दिल्ली में ज्योतिरादित्य सिंधिया अपनी दिल्ली स्थित निवास से निकले और उन्होंने अपने सियासी चक्रव्यूह का अगला दाव चला, जिसमें मुख्यमंत्री कमलनाथ और दिग्विजय सिंह कुछ नहीं कर पाए। भोपाल में तेजी से बदलते हालात के मद्देनजर शाम को विधायक दल की बैठक के बाद इस्तीफा मुख्यमंत्री कमलनाथ दे सकते हैं। विधानसभा भंग करने की सिफारिश भी कर सकते हैं मुख्यमंत्री। इसी बीच खबर आती रही कि कांग्रेस विधायक दल की बैठक में 25 विधायक गायब रहने की आशंका हुई। मामला निमाड़ के कुछ विधायक सुबह 10 मार्च को गुजरात के रास्ते दिल्ली रवाना हो गए, जिसमें कांग्रेस सरकार संकट में आ गई। जहाँ चार मंत्री गायब थे, वहीं अब सात मंत्री हो चुके थे। चौदह विधायक की जगह अठारह विधायक लापता हुए, सभी के मोबाइल बंद हुए। मुख्यमंत्री ने सभी से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन किसी से कोई बात नहीं हो सकी। तो वहीं प्रेस द्वारा कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से बात करने पर सभी नेताओं ने बीजेपी पर आरोप प्रत्यारोप लगाना प्रारंभ कर दिया और मध्य प्रदेश में सियासी संकट कमलनाथ ने ठीकरा इसका ज्योतिरादित्य सिंधिया के सर पर फोड़ दिया। ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा इस्तीफा देने पर वह स्वीकार कर लिया गया और उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया। ज्योतिरादित्य सिंधिया का इस्तीफा देते समय उनके साथ 18 विधायकों ने भी इस्तीफा दे दिया। इसी बीच कमलनाथ सरकार ने अपनी सरकार बचाने के लिए तमाम प्रयास किए। सरकार बचाने के लिए सारे घोड़े छोड़े गए, सारी योजनाएँ बनाई गईं, लेकिन सिंधिया नहीं माने। सिंधिया को मनाने के लिए कई प्रस्ताव भेजे गए, लेकिन बात नहीं बन सकी। इसी बीच सिंधिया ने एक बयान जारी कर यह साफ कर दिया कि मेरे पास 40 विधायक हैं, पल भर में मध्य प्रदेश की सरकार पलट सकते हैं। इसी बीच सचिन पायलट से मिलकर अपने घर पहुँचे सिंधिया। इसके बाद उन्होंने किया बड़ा ऐलान, अपने इस्तीफे की प्रति ट्विटर पर पोस्ट कर दी और ज्योतिरादित्य सिंधिया का भाजपा ज्वाइन करने का रास्ता लगभग फाइनल हो चुका है। तो वहीं अब भाजपा में आने के बाद सिंधिया का राज्यसभा के साथ कैबिनेट मंत्री बनाए जाने का अनुमान लगाया जा रहा है। अगर बात मध्य प्रदेश सरकार की करें तो अमित शाह के साथ प्रधानमंत्री मोदी से मिलने पहुँचे सिंधिया, जिसके बाद मध्य प्रदेश की सरकार में बड़ा फेरबदल हुआ। पिता माधवराव सिंधिया की जयंती पर उन्हीं की तरह कांग्रेस से अलग हो जाएँगे सिंधिया, क्योंकि माधवराव सिंधिया भी पहले भारतीय जनता पार्टी के प्राथमिक सदस्य रहेंगे। अगर 20 मंत्रियों ने इस्तीफा दे दिया तो मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लग सकता है, जिसके पूरे आसार नजर आ रहे हैं।
ज्योतिरादित्य सिंधिया के ऐलान के बाद मुख्यमंत्री निवास पर सरगर्मी बढ़ी है। इस्तीफा सौंपने के लिए कई मंत्री कमलनाथ से मिलने पहुँचे और उन्होंने अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री को दे दिया। इसी बीच मीडिया को खबर लगी कि पीएम हाउस में अमित शाह और सिंधिया की मौजूदगी में चल रही बड़ी बैठक। मध्य प्रदेश से राज्यसभा में बीजेपी से जाएँगे सिंधिया, केंद्रीय मंत्री पद से नवाजा जाएगा सिंधिया को। शाम को हो सकती थी बीजेपी संसदीय दल की बैठक। इसी बीच कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बुलाई आपात बैठक, बड़ी उथल पुथल की ली जानकारी। ज्योतिरादित्य सिंधिया पर कड़ी कार्रवाई के दिए थे संकेत। इसी बीच उनका इस्तीफा स्वीकार कर पार्टी से कर दिया उन्हें बेदखल। सिंधिया के पार्टी से इस्तीफा देने पर दिग्विजय सिंह ने कसा तंज। तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश शिवराज सिंह चौहान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मध्य प्रदेश की जनता और देश की जनता को दी होली की शुभकामनाएँ। पत्रकार द्वारा ज्योतिरादित्य सिंधिया के बीजेपी में शामिल होने की बात पर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, यह कांग्रेस की आंतरिक कलह है, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। अगर बात मध्य प्रदेश सरकार में मुख्यमंत्री कमलनाथ और दिग्विजय सिंह की करें तो वह ज्योतिरादित्य सिंधिया से नाराज चल रहे थे, जिसका कारण उनके बगावती सुरों के कारण था। वह ज्योतिरादित्य सिंधिया से नाराज चल रहे थे, जिसमें सिंधिया के द्वारा जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने का समर्थन किया गया और 370 को लेकर कांग्रेस पार्टी के खिलाफ थी। भारी बारिश और बाढ़ जैसे हालात पर ट्विटर पर भिड़े सिंधिया और सीएम कमलनाथ। यह घटनाक्रम पहले घटित हो चुका है। सिंधिया ने ट्वीट से अपना कांग्रेसी परचम हटाया, खुद को जनसेवक बताया, वह क्रिकेट प्रेमी बता चुके हैं। मैनिफेस्टो का एक वादा अधूरा रहा तो सड़कों पर उतर आऊँगा, यह बयान सिंधिया के रहे और हर बार सिंधिया और कमलनाथ आमने सामने आते रहे। कर्ज माफी के मुद्दे पर सिंधिया ने सड़क पर उतरने की बात कही थी तो सीएम ने कहा था कि उतर जाएँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी के चलते मालवा निमाड़ की कई कांग्रेस विधायक गुजरात के रास्ते दिल्ली रवाना हो गए थे। इसी बीच खबर आई सिंधिया कुछ देर में भाजपा मुख्यालय भी जा सकते हैं। अमित शाह से मिलने के बाद कांग्रेस की तरफ से कार्रवाई होते ही ज्योतिरादित्य सिंधिया और बड़ी संख्या में विधायक नेता पदाधिकारियों ने छोड़ दी कांग्रेस। भोपाल से दिग्विजय सिंह का आरोप, कल जो तीन चार्टर्ड विमान बेंगलुरु गए थे उनकी व्यवस्था बीजेपी ने की थी। हम यह जानना चाहते हैं कि हर बार सरकार अस्थिर करने के लिए बेंगलुरु का क्यों उपयोग किया जाता है। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने जिस प्रकार माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की और उससे भाजपा खेमे में घबराहट है। जब श्रीमंत ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपने इस्तीफे की पेशकश और ऐलान किया तो संकट के बीच भोपाल में मुख्यमंत्री कमलनाथ के घर इमरजेंसी बैठक शुरू हुई थी। इसी बीच पीएम हाउस एवं पीएम मोदी से मिलने पहुँचे ज्योतिरादित्य सिंधिया, साथ में अमित शाह रहे।
मौजूद। दिल्ली में ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने घर से निकले थे तो वहीं सिंधिया के पिताजी की जयंती पर बीजेपी नेता शिवराज सिंह चौहान का माधवराव सिंधिया को नमन। यह इस बात का संकेत था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का स्वागत भाजपा द्वारा किया जा रहा है। इसी बीच दतिया के विधायक डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा का बयान, कहा और सिंधिया पर अटकलों के बीच बोले नरोत्तम मिश्रा, कहा आने वालों का बीजेपी में स्वागत। इसी बीच दिल्ली से वापस भोपाल पहुँचे शिवराज सिंह चौहान ने इस संकट को बताया कांग्रेस का अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा। माधवराव सिंधिया की जयंती पर मध्य प्रदेश में भाजपा ने किया नमन, तो वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया पर जीतू पटवारी का ट्वीट, सिंधिया पर कसा तंज, कांग्रेस के बीच आपसी कलह पर भोपाल में बीजेपी नेता चैन की मुद्रा में। सिंधिया समर्थक विधायक राजभवन भेजे जाएँगे। और इससे पहले अगर देखा जाए तो कैलाश विजयवर्गीय का बयान रहा था कि जब चाहें तब मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार गिरा देंगे। इसी बीच मध्य प्रदेश सहित राजस्थान में सियासी उठापटक, सचिन पायलट लगभग 20 विधायकों के साथ भाजपा में शामिल हो सकते हैं, लेकिन इसकी पुष्टि अभी नहीं की जा सकती। खबर की पुष्टि अभी होना बाकी है, लेकिन इससे पहले नई दिल्ली में कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल श्रीमंत ज्योतिरादित्य सिंधिया के विरुद्ध आदेश जारी किया। मध्य प्रदेश में कांग्रेस ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस्तीफे के बाद मध्य प्रदेश में बहुत बड़ा राजनीतिक बदलाव देखने को मिला। अगर इस बात की पुष्टि की जाए तो सिंधिया के समर्थन में 18 विधायकों के साथ कई मंत्री भी शामिल हैं। 18 विधायकों के साथ मंत्रियों के इस्तीफे राजभवन के ईमेल पर पहुंचाए गए थे। तो वहीं इन सब के भाजपा में आने के बाद मध्य प्रदेश में राज्यसभा के जाने के लिए नामांकन दाखिल करेंगे ज्योतिरादित्य सिंधिया। राज्यपाल लालजी टंडन ने अपनी छुट्टियाँ निरस्त की। शाम तक भोपाल स्थित राजभवन पहुँचने की उम्मीद जताई जा रही थी खबर लिखने तक। तो वहीं बीजेपी ने कहा कि यह खबर भी सूत्रों के हवाले से है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को बीजेपी में मिलेगा सम्मान, मोदी सरकार में बनेंगे मंत्री। अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया की स्थिति की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजनीति में अनदेखी से नाराज ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पाला बदलने का फैसला ले लिया। जनता से जो वादे उन्होंने किए थे वह पूरे होते नजर आ नहीं रहे थे। इसी के चलते सिंधिया ने दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी, जिसके बाद यह लगभग तय माना जा रहा था कि सिंधिया भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं। बीजेपी के पाले में आते ही ज्योतिरादित्य सिंधिया को वह सम्मान भी मिल जाएगा जिसके लिए कांग्रेस में वह संघर्ष कर रहे थे। सूत्रों का कहना है कि बीजेपी सिंधिया को राज्यसभा में भेज सकती है। इसके अलावा उन्हें मोदी सरकार में मंत्री बनाया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक संसद सत्र के बाद मोदी कैबिनेट का विस्तार किया जाएगा और इस विस्तार में सिंधिया को शामिल किया जाएगा। सिंधिया के इस्तीफे के बाद बीजेपी के लिए राज्य में सरकार बनाना आसान हो जाएगा। इसकी तैयारी बीजेपी ने शुरू कर दी है। सिंधिया के साथ शुरू हुई इंदौर में भी बगावत। इंदौर शहर कांग्रेस अध्यक्ष प्रमोद टंडन ने भी दिया इस्तीफा। पहले डेढ़ साल से पार्टी चल रही थी नाराज, कई बार लगा चुके थे उपेक्षा का आरोप। भूपेंद्र नामदेव का बीजेपी की तरफ से बयान। 16 मार्च को बनेगी मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार, 19 विधायकों का इस्तीफा हो सकता है। अगर 19 विधायकों के इस्तीफे के बाद अब सरकार बनाने के लिए 103 विधायक सरकार बनाने के लिए चाहिए।
ऐसे में बीजेपी के पास 107 विधायक हैं, जिसके बाद अब बीजेपी की सरकार बनना लगभग तय है। हालाँकि उससे पहले ही कमलनाथ इस्तीफा दे सकते हैं। ऐसे में बीजेपी इससे पहले राज्यपाल से मिलकर सरकार बनाने का दावा पेश कर सकती है। अब बात यह आती है कि कमल खिलेगा या फिर कमल। मध्य प्रदेश के 18 विधायक जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, जिनमें भांडेर विधायक श्रीमती RAKSHA SANTRAM SARONIYA भी शामिल हैं। सूत्रों के हवाले से खबर आई थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का कांग्रेस से इस्तीफे के बाद 10 मार्च को शाम 6 बजे बीजेपी में शामिल होंगे। कांग्रेस नेता विपक्ष अधीर रंजन ने मध्य प्रदेश में कांग्रेस सरकार नहीं बचेगी। सिंधिया खेमे के 18 विधायक, जिनमें से 6 मंत्री भी शामिल हैं, जिन्होंने अपना त्यागपत्र बेंगलुरु से मीडिया के सम्मुख प्रदर्शित करने के बाद मेल आईडी से भेज दिया गया। विधायकों का इस्तीफा लेकर स्टेट हैंगर पहुँचे Bhupendra Singh. Operation lotus episode की अहम भूमिका एवं अहम कड़ी पूर्व गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह विशेष विमान से स्टेट हैंगर भोपाल पहुँचे। बेंगलुरु से निकलकर दोपहर तीन बजे तक स्टेट हैंगर पहुँचे। सूत्रों के मुताबिक वे सिंधिया समर्थक विधायकों के इस्तीफे लेकर पहुँचे थे, जिसके बाद मध्य प्रदेश में गिर गई कांग्रेस की सरकार। महाराज ज्योतिरादित्य सिंधिया थाम लेंगे अब भाजपा का हाथ, फिर एक बार शिव का राज। कुछ कांग्रेसी नेताओं का बयान कहा शिवराज सिंह चौहान चाहेंगे तो बनेंगे मंत्री। इसी बीच इंदौर से अजय सिंह सेंगर का बयान जारी हुआ, जिन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को एक पत्र भेजा, जिसमें उन्होंने कहा था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया के नाम और चेहरे पर मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनी। प्रदेश की जनता, आम जनता, कांग्रेस का आम कार्यकर्ता चाहता था कि सिंधिया प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, परंतु कारणवश कमलनाथ को मुख्यमंत्री बनाया गया, जो निरंतर दिग्विजय सिंह के दबाव में काम करते हुए सिंधिया एवं उनके मंत्री व कार्यकर्ताओं को उपेक्षित करते हुए, इसी कारण मैं ज्योतिरादित्य सिंधिया का अनुसरण करते हुए पार्टी के प्रदेश महामंत्री पद व प्राथमिक सदस्यता से सिंधिया के साथ त्यागपत्र दे रहा हूँ। मैं पूर्ण निष्ठा से ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ रहूँगा। श्रीमती ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस्तीफे के बाद और उनके 18 विधायकों के इस्तीफे के साथ अब मध्य प्रदेश विधानसभा की मौजूदा संख्या 209 रह गई है, यानी बहुमत का आंकड़ा 105 पर रह गया। बीजेपी के पास 107 लगभग विधायक हैं, जबकि कांग्रेस के पास लगभग पंचानवे विधायक बचे हैं, जिनमें से चार निर्दलीय, दो बसपा और एक सपा का विधायक है, जो कहीं भी जा सकते हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस्तीफे के बाद मुख्यमंत्री ने छह मंत्रियों को तत्काल हटाने की सिफारिश की थी, जिनमें से इमरती देवी, तुलसी सिलावट, गोविंद सिंह राजपूत, महेंद्र सिंह सिसोदिया, प्रद्युम्न सिंह तोमर, डॉक्टर प्रभुराम चौधरी। इसके बाद दिग्विजय सिंह का अटपटा बयान आया, जिसमें उन्होंने कहा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को स्वाइन फ्लू है, जिससे उनसे कोई नेता मुलाकात नहीं करना चाहता। ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस्तीफे के बाद कांग्रेस सरकार में इस्तीफों का दौर चालू हुआ। 19 विधायकों के इस्तीफे के बाद सिंधिया समर्थक मध्य प्रदेश कांग्रेस सेवा दल के प्रदेश अध्यक्ष सत्येंद्र यादव ने भी इस्तीफा दिया। इसके बाद युवा कांग्रेस के बाद मंत्री और अध्यक्षों ने भी अपने अपने इस्तीफे सौंप दिए।
दिग्विजय की खास कंसाना भी कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हो सकती है। इसी बीच बेंगलुरु में बैठे मध्य प्रदेश के विधायकों ने कर्नाटक डीआईजी को लिखा पत्र, कहा हमारी सुरक्षा बढ़ाई जाए। इस पत्र में उन्होंने कहा कि अपनी इच्छा से किसी खास काम से बेंगलुरु आए हैं। पत्र में 19 विधायकों के हस्ताक्षर भी हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया के 19 विधायकों के इस्तीफा देने पर सिर्फ एक ही बात सामने आ रही है कि वह अपने दल में घुटन महसूस कर रहे थे और अपमानित होकर बगावत की ओर बढ़े। मध्य प्रदेश के दिग्गज कांग्रेस नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया किसी परिचय के मोहताज नहीं। कांग्रेस पार्टी के मध्य प्रदेश में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान ज्योतिरादित्य सिंधिया का चेहरा आगे कर चुनाव लड़ा गया। चुनाव के बाद सबसे बड़े दल के रूप में कांग्रेस पार्टी जीती और बहुमत से पीछे रही और कमलनाथ की सरकार बनी। सिंधिया घराने की धुर विरोधी रहे राजनीति के चाणक्य विजय सिंह के चक्रव्यूह में फंसी कांग्रेस की सत्ता कमलनाथ और पर्दे के पीछे से दिग्विजय सिंह आवरण ले चुकी थी और गुटबाजी ने ज्योतिरादित्य सिंधिया को हाशिए पर धकेल दिया। पिछले कुछ माह में ज्योतिरादित्य सिंधिया भाजपा के कई मुद्दों पर समर्थन और भाजपा नेताओं का सिंधिया प्रेम इस ओर इशारा कर रहा था कि आने वाले दिनों में कुछ ऐसा होगा जिसका परिणाम कांग्रेस को मध्य प्रदेश की सत्ता खोकर चुकाना पड़ेगा। ज्योतिरादित्य सिंधिया और भाजपा का रिश्ता कोई नया नहीं। ग्वालियर के सिंधिया परिवार की सियासत कांग्रेस से शुरू होकर जनसंघ पहुँची थी। वर्तमान में ज्योतिरादित्य सिंधिया को छोड़कर बाकी सब BJP में हैं। राजमाता विजयराजे सिंधिया चाहती थी कि उनका पूरा परिवार BJP में ही रहे। मध्य प्रदेश की राजनीति के महाराज ज्योतिरादित्य सिंधिया बगावत कर चुके हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस सांसद और केंद्रीय मंत्री भी रहे। ऐसा माना जा रहा है कि अपनी दादी विजयराजे सिंधिया के सपने को साकार कर रहे। जनसंघ की स्थापना सदस्यों में रही राजमाता के नाम से मशहूर विजयाराजे सिंधिया चाहती थी कि उनका पूरा परिवार भारतीय जनता पार्टी में लौट आए। आपको बता दें कि सिंधिया परिवार और BJP का कनेक्शन क्या है। ग्वालियर राज करने वाली राजमाता विजयराजे सिंधिया ने उन्नीस में कांग्रेस से अपनी राजनीति शुरू की। गुना लोकसभा सीट से सांसद चुनी गईं। सिर्फ 10 साल में ही उनका मोह भंग हो गया और उन्नीस सौ सड़सठ में जनसंघ में चली गईं। विजयाराजे सिंधिया की बदौलत ग्वालियर क्षेत्र में जनसंघ मजबूत हुआ और 1971 में इंदिरा गांधी की लहर के बावजूद जनसंघ यहाँ की तीन सीटें जीतने में कामयाब रहा। खुद विजयराजे सिंधिया भिंड और, और अटल बिहारी वाजपेयी ग्वालियर से और विजयराजे सिंधिया के बेटे और ज्योतिरादित्य सिंधिया के पिता माधवराव सिंधिया गुना से सांसद बने। गुना पर सिंधिया परिवार का कब्जा लंबे समय तक रहा। माधवराव सिंधिया सिर्फ 26 साल की उम्र में सांसद चुने गए, लेकिन 1970 में आपातकाल के बाद उनके रास्ते जनसंघ और उनकी मां विजयाराजे सिंधिया के अलग हो गए। 1980 में माधवराव सिंधिया ने कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ा और जीतकर केंद्रीय मंत्री भी बने। वहीं दूसरी तरफ विजयाराजे सिंधिया की बेटियाँ वसुंधरा राजे और यशोधरा राजे सिंधिया ने राजनीति में एंट्री की। उन्नीस में वसुंधरा राजे BJP की राष्ट्रीय कार्यकारिणी में शामिल हुई। कई बार राजस्थान की सीएम भी बन चुकी हैं। उनके बेटे दुष्यंत ही BJP से ही राजस्थान की झालावाड़ सीट से सांसद हैं। BJP सरकार में मंत्री बनी यशोधरा राजे सिंधिया। वसुंधरा राजे सिंधिया की बहन यशोधरा 1970 में अमेरिका चली गईं। उनके तीन बच्चे हैं, लेकिन राजनीति में किसी ने भी दिलचस्पी नहीं दिखाई। उन्नीस सौ चौरानवे में जब यशोधरा भारत लौटी तो उन्होंने अपनी मां की इच्छा के मुताबिक BJP ज्वाइन की और उन्नीस में BJP के टिकट पर चुनाव लड़ा। पांच बार विधायक रह चुकी यशोधरा राजे सिंधिया शिवराज सिंह चौहान की सरकार में मंत्री भी रही हैं, जबकि इन सबसे अलग ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने पिता की विरासत संभालते रहे और कांग्रेस के मजबूत नेता बने रहे। 2001 में एक हादसे में माधवराव सिंधिया की मौत हो गई। गुना सीट पर उपचुनाव हुए तो ज्योतिरादित्य सिंधिया सांसद चुने गए। 2002 में पहली जीत के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया कभी चुनाव नहीं हारे, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्हें करारा झटका लगा। तब उन्हें एहसास हुआ कि उन्होंने कुछ खो दिया। अपने पिता की विरासत को हाथ से निकलता देख उन्हें बहुत दुख हुआ, लेकिन वर्तमान कांग्रेस सरकार ने उनका साथ नहीं दिया, जिस कारण उन्हें अपमान महसूस हुआ। कभी उनके सहयोगी रहे कृष्णपाल सिंह यादव ने सिंधिया को हरा दिया। हालात सुधरे नहीं और मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने सरकार तो बनाई, लेकिन बहुत कोशिशों के बावजूद ज्योतिरादित्य सिंधिया सीएम नहीं बन सके और उनके मुख्यमंत्री बनने के पीछे सिर्फ एक ही कारण था। चुनाव से पहले सिंधिया को बतौर मुख्यमंत्री के रूप में मध्य प्रदेश की जनता के सामने प्रेजेंट किया गया, लेकिन बाद में कमलनाथ को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री चुना गया। इसके छः महीने बाद ही लोकसभा चुनाव में सिंधिया के लिए दूसरा बड़ा झटका साबित हुआ। सीएम बनने के बाद लगभग तेईस विधायक ऐसे हैं जिन्हें सिंधिया के खेमे का माना जाता है, जिनमें से कुछ को मंत्री बनाया गया। इनमें से कुछ विधायकों ने कमलनाथ की सरकार को मुश्किलों में डाल दिया। लोकसभा चुनाव में हार के बाद ही खुद को अकेला महसूस करने लगे। बार बार मांग करने के बावजूद उन्हें मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष का पद भी नहीं दिया गया, जिस कारण उन्हें गुस्सा आ गया। मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष पद नहीं मिलने पर इसने आग में घी डालने का काम किया। इसी बीच शिवराज सिंह चौहान ने मुलाकात की और एक नया अध्याय मध्य प्रदेश की राजनीति में जुड़ गया। हालाँकि ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि कांग्रेस कभी नहीं छोड़ेंगे, लेकिन नवंबर 2019 में कांग्रेस पार्टी के सभी पदों को छोड़कर दबाव बनाने की कोशिश की, लेकिन उनकी यह कोशिश भी नाकाम हुई। एमपी में मचे सियासी हुड़दंग भगदड़ में कांग्रेस सरकार नहीं बचेगी। 20 विधायकों के इस्तीफे के बाद कांग्रेस अल्पमत में आ गई है और भाजपा पूर्ण बहुमत में पहुँच सकती है। भाजपा की सरकार मध्य प्रदेश में बनना लगभग तय माना जा रहा है, लेकिन इस बार मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जगह नरेंद्र सिंह तोमर ही बन सकते हैं। यह खबर सूत्रों के हवाले से है, लेकिन यह अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ कि क्या शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया को राज्यसभा के रास्ते केंद्र में मंत्री बनाया जा सकता है। ज्योतिरादित्य सिंधिया के इस्तीफे के बाद शिवपुरी के पूर्व विधायक ने, जिनका नाम गणेश गौतम है, उन्होंने भी कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से अलविदा कह दिया। उन्होंने कहा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया के फैसले से सहमत हूं मैं।
और हमेशा उन्हीं के साथ रहूँगा। इसी बीच सिंधिया के पुत्र महाआर्यन ने कहा कि मुझे अपने पिता पर गर्व है, मेरे पिता कभी सत्ता के मोह में नहीं रहे। लेकिन इसी बीच भारतीय जनता पार्टी के किसी भी नेता ने कोई बयान जारी नहीं किया। कांग्रेस के 18 विधायकों के बाद बीजेपी ने दावा किया कि 30 विधायक और दे सकते हैं इस्तीफा। कांग्रेस में खलबली। सूत्रों के हवाले से खबर मध्य प्रदेश की राजनीति में तख्तापलट करने के बाद जो आग मध्य प्रदेश में लगी है, उसका धुआँ राजस्थान की ओर बढ़ता जा रहा है। राजस्थान में भी सियासी हलचल तेज हो चुकी है। सचिन पायलट मुख्यमंत्री बन सकते हैं। अगर सचिन पायलट को मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया तो वह अपने 11 मंत्री और 40 विधायकों के साथ भाजपा में शामिल हो सकते हैं। उनका रुख भाजपा की ओर जाने की तैयारी में है। यह खबर सूत्रों के हवाले से है। तो वहीं राजस्थान की सरकार भी संकट में आ सकती है, क्योंकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सचिन पायलट के बीच कांग्रेस सरकार गठन से चल रहे विवाद से आप सब परिचित हैं, जिसका खामियाजा मध्य प्रदेश सहित राजस्थान सरकार को भुगतना पड़ सकता है। इसी बीच ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा दिए गए इस्तीफे में सिंधिया ने कहा, कांग्रेस में रहते हुए मुझे मेरे देश की सेवा करना संभव नहीं लग रहा, इसीलिए मैंने इस्तीफा दे दिया। तो वहीं इस्तीफा देने के बाद सिंधिया की चिट्ठी में छलका सिंधिया का दर्द, कहा खुद को रोक रहा था लेकिन अब और नहीं। ज्योतिरादित्य सिंधिया को पार्टी से निकाल दिया गया, हमारे पास और कोई दूसरा रास्ता नहीं था। पार्टी से गद्दारी करने वाले के साथ तो ऐसा ही करना पड़ेगा। यह बयान अधीर रंजन चौधरी के रहे। इसी बीच ज्योतिरादित्य सिंधिया के फैसले को यशोधरा राजे सिंधिया ने कहा, राजमाता के रक्त ने लिया राष्ट्रहित में फैसला। शिवराज सिंह चौहान का बयान, कांग्रेस के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया पहले महाराजा थे, इस्तीफे के बाद माफिया हो गए। ज्योतिरादित्य सिंधिया समर्थक पाँच मंत्री सहित विधायकों ने दिया इस्तीफा। भारतीय जनता पार्टी का एम टू अभियान प्लान दो महीने से कर रही थी भाजपा। मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार गिराने की तैयारी। भारतीय जनता पार्टी का अगला निशाना राजस्थान, महाराष्ट्र सहित अन्य राज्यों हो सकते हैं। मंत्री जीतू पटवारी ने कहा, अठारह सत्तावन और उन्नीस सौ सड़सठ के बाद एमपी में आज फिर बन रहा इतिहास। विधानसभा अध्यक्ष एनपी प्रजापति ने कहा, कांग्रेस सदस्यों के इस्तीफे पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी सेवा दल के जिला अध्यक्ष बैरागी हरिया खेड़ा ने कांग्रेस को कहा अलविदा, बोले सिंधिया के साथ हूं। कांग्रेस के सभी विधायक इस्तीफा देने के बाद मध्यावधि चुनाव होंगे। बीजेपी की सरकार नहीं बनने देंगे, यह बयान रहे कमलनाथ के। सूत्रों के हवाले से खबर, अब गेंद विधानसभा अध्यक्ष एनपी प्रजापति के हाथ। सूत्रों के अनुसार वो तय करेंगे कि किस विधायक का इस्तीफा कब स्वीकार करना है। आने वाले दिनों में और रोचक होगा मध्य प्रदेश का पॉलिटिकल ड्रामा। तेरह मार्च को ज्योतिरादित्य सिंधिया के मध्य प्रदेश के आने के कयास, तब तक एक्टिव मोड में कमलनाथ और दिग्विजय सिंह। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के द्वारा ली गई कांग्रेस विधायक दल की बैठक में विधायक रहे मौजूद। चारों निर्दलीय विधायक भी बैठक में मौजूद रहे। यह खबर सूत्रों के हवाले से। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा, मध्यावधि चुनाव के लिए सभी तैयार रहें, सब कुछ खत्म नहीं हुआ, हार नहीं मानेंगे। बीजेपी खरीद फरोख्त कर प्रदेश को बदनाम करने पर आमदा हुई है।
मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ का दावा, एसपी और बीएसपी विधायक हमारे संपर्क में हैं। इसी बीच सिंधिया समर्थक मंत्री उमंग सिंघार का दावा, सरकार तो गई समझो। तो वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बढ़ाया सस्पेंस, अब नई दिल्ली की बजाय 12 मार्च को भोपाल में बीजेपी ज्वाइन करने की संभावना जताई जा रही है। मुख्यमंत्री कमलनाथ सिंह का बयान, कहा जिस संकल्प के साथ कांग्रेस सरकार बनाई थी उसे हर हाल में पूरा करेंगे। कांग्रेस विधायक दल की बैठक में मुख्यमंत्री का संबोधन, कहा मुझे बहुत बड़ी खुशी हुई, कितनी बड़ी संख्या में आप सभी उपस्थित हुए, मुझे आज निराशा बिल्कुल नहीं है। तो वहीं हमने तो 1970 का वो दौर भी देखा है जिस समय इंदिरा गांधी जी चुनाव हार गई थी। उस समय कांग्रेस पर संकट का दौर था। ऐसा लगता था कि कांग्रेस दोबारा वापस खड़ी नहीं हो पाएगी, लेकिन कांग्रेस और मजबूती के साथ दोबारा खड़ी हुई। हमने कई वर्षों तक राज भी किया है। हमने वह दौर भी देखा जब संजय गांधी को जेल में डाल दिया गया। कांग्रेस के संकट के दौर में भी हम इसलिए खड़े रहे क्योंकि हमारी कांग्रेस के प्रति निष्ठा, ईमानदारी और समर्पण की भावना थी। आज वही दौर है। सरकार को अस्थिर करने के लिए कई प्रयास किए गए हैं, लेकिन हम लोग यह प्रयास सफल नहीं होने देंगे। कांग्रेस सरकार ने चौदह माह में मिलावट के खिलाफ शुद्ध के लिए युद्ध का अभियान चलाया, माफियाओं के खिलाफ अभियान चलाया, किसानों का कर्ज माफ किया, युवाओं को रोजगार देने का काम किया। माफियाओं के खिलाफ चलाए गए अभियान के दौरान उनके ऊपर कई दबाव आए, लेकिन माफिया युक्त नहीं बल्कि माफिया मुक्त प्रदेश बनाना था। कमलनाथ ने ज्योतिरादित्य सिंधिया पर तंज कसते हुए कहा कि आज हमें अपनों ने ही धोखा दिया। प्रदेश में भाजपा द्वारा जिस तरह लोकतांत्रिक मूल्यों की हत्या की जा रही है उसका वह करारा जवाब देंगे। अब देखना होगा आगामी समय में कि मध्यप्रदेश की राजनीति में क्या हलचल होती है। क्या मध्यप्रदेश सरकार अस्थिर की जगह स्थिर हो सकती है या फिर मध्यप्रदेश में कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी और भाजपा एवं भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी।